नमस्कार दोपहर समाचार में आपका स्वागत है राश्ट्र आज 74 वाग गर्तंत्र दिवस मना रहा है नए दिल्ली में कर्ताव्य पत्पर भव्य परेड में देश की सेन्यक्षमता और सांस्कृतिक विविदता का शांदार प्रदर्शन किया गया परेड में भारतिय वाईू सेना ने रोमान चक फ्लाई पास्ट किया राजियों केंडर श्वासित प्रदेशों और विदेशों में भारतिय दूतावासों से भी गर्तंत्र दिवस मनाये जाने के समाचार गरतंत्र दिवस समारों के उपलक्ष में छे दिन का भारत पर वो आज से दिल्ली के लालकिला परिसर में शुरू हो रहा है और F.I.H. पुरुशो की विश्व कप में क्लासिफिकेशन मेंच में राउर केला में आज शाम भारत का सामना जापान से दोपहर समाचार के साथ में जागरिती शर्मा राश्ट्र आज 74 वा गरतंत्र दिवस मना रहा है इस अफसर पर मुख्य समारों नई दिल्ली में कर्तव विपत पर आयोजित किया गया राश्ट्र पती द्रौपती मुर्मू ने गरतंत्र दिवस आयोजनों में देश का नेत्रित्व किया इस वर्ष की परीड में मुख्य अरिती मिश्र के राश्ट्र पती अब्देल फतह अलसीसी थे परीड आज सुभर राश्ट्रिय समर्स मारक पर प्रधान मंत्री नरींद्र मोदी की पुषपांजली के साथ प्रारंब हुई राश्ट्र अध्वज फहराने के बाद राश्ट्र अगान हुआ और 105 mm की स्वदेशी फिल्ड बंदूकों से 21 तोपों की सलामी दी गई ये रक्षाक्षेत्र में भारत की बढ़ती आत्म निर्भरता का प्रतीक है परेड की शुरुवात राश्ट्र पती के सलामी लेने के साथ हुई परेड में थल सेना का नेतरित्व 61 घुरसवार दस्ते, 9 मेकनाइजड कॉलम और 6 मार्चिंग सेन्य दलने किया परेड में स्वदेश में विकसित अर्जुन टैंक, नाग मिसाइल प्रणाली, के नाइन वज्र, हविद्जर तोप और आकाश शस्त प्रणाली का प्रदर्शन किया गया वायुसेना की मार्चिंग टुकडी में 4 अधिकारी और 144 युद्धा शामिल थे नौसेना की टुकडी में 144 युवा सैनिक शामिल थे और इसका नेतरित्व महिला अधिकारी लेटिनेंट कमांडर दिशा अमरीट ने किया पहली बार तीन महिलाओं और छे अगनीवीरों ने भी परेड में हिस्सा लिया तटरक्षक केंड्रिय रिजव पुलिस बल रेलवे सन रक्षान बल दिल्ली पुलिस, NCC और NSS की भी भागीदारी रही पहली बार सीमा सुरक्षा बल की महिला उट सवारों ने परेड में सह भागिता की अंतर राश्ट्रिय मोटा अनाज वर्ष को समर्पेत भारतिय क्रिश अनुसंधान परिशित की जहां की परेड का विशेश आकरशन का केंड्र रही प्रधान मंत्री राश्ट्रिय बाल पुरुसकार विजीता भी परेड में उपस्थित रहे परेड के अंत में फ्लाई पास्ट में वायू सेना और नौ सेना के 45 विमानों और थल सेना के चार हेलिकॉप्टरों ने शांदार कर्तब दिखाए एक रिपोर्ट इस बार ससस्त्रबल की आठ मार्चिंग टुकडियों ने भाग लिया जिसमें थल सेना के चार के अलावा वाय सेना और नौ सेना की एक एक टुकडिक शामिल थी वहीं पहली बार परेड में भाग ले रही मिसर की सैने टुकडि लोगों के आकरशन का केंद्र थी इसके अलावा परेड का एक और आकरशन रही डेर डेवल्स टीम के टुकडि जिसने मोटर साइकिल पर अपनी कला का परदशन कर लोगों को रोमांचित कर दिया गंतंतर दिवस परेड में 17 हराज्यों और केंदर सासित परदेशों की तेश जहाकियों ने भाग लिया जिसमें विभिन मंत्रालियों और विभागों की 6 जहाकिया शामिल थी इन जहाकियों ने देश के समर्द सांस्कृतिक धरोहर और समाजिक आर्थिक विकास को दर्शाया गुजरात की जहाकी में 24 घंटे सौर उर्जा से चलने वाले देश के पहले गाउं मोढेरा को दिखाये गया है जिसे हाल ही में यूनिस्को ने विश्व धरोहर स्थल के सूची में शामिल किया है वही देव भूमी उत्राखंड की जहाकी में प्रसिद छोलिया निर्ट के साथ कॉर्वेट निस्नल पार्क को दिखाये गया है इसके अलाबा धर्ती का स्वर्ग कहे जाने वाले जम्मू कश्मीर की जहाकी में पवित्र तिर्थ स्थल अमरनात को दर्शाया गया है वही पश्चिम बंगाल की जहाकी में दुर्गा पुजा को दिखाये गया है जिसे हाली में युनिस्को ने सांस्कृतिक विरासत के रूप में मानेता दी है इसके अलाबा राष्ट व्यापि वंदे भारतम निर्थ प्रत्योगता के माध्यम से चुने गए 400 से अधिक कलाकारों ने सांस्कृतिक प्रस्तूतियां दे कर परेट समारहों को और आकरशक बना दिया परेट के अंत में कर्तब बेपत पर वाईस देना के लड़ाकु मिमानों ने अपने कर्तब से लोगों को रोमान चीत कर दिया प्रधान मंत्री के परीक्षा पे चर्चा कारिक्रम में भाग लेने वाले विभिन राजियों और केंडर श्रासित प्रदेशों के 206 और सिक्षक तथा कला उत्सव के विजिता गणतंत्र दिवस परेट देखने के लिए विशेश अतिती के रूप में उपस्थित रहे प्रधान मंत्री अनुराक सिंग ठाकुर ने गड़तंत्र दिवस पर अपने संदेश में कहा कि ये अफसर हमारी समविधान का एक समेकित प्रतिवंद है जिसमें बहुत सांस्कृतिक अनुभवों उत्कृष्ट लोकतांत्रिक मुल्यों और एतिहासिक विरासत का सुन्दर प्रस्तुतिकरन समाहिद है ये समाचार हमारी वेबसाइट newsonair.com फ्लेश हिंदी और हमारी मोबाइल अब newsonair पर भी उपलब्द है Northeast Diary Programme broadcasts every Thursday at 5.30pm brings very interesting and enchanting stories from the eight Indian states of Northeast India. In this week's Northeast Diary on 26th of January, we bring you an exclusive interview on the subject of paddy procurement in Assam with Diganthadas, Managing Director, Assam Food and Civil Supply Corporation. Looking forward to seeing you there! दोपहर समाचार में आपका फिर स्वागत है राजियू के इंद्रशासित प्रदेशों और विदेशों में भारतिय दूतावासों से भी गनतंत्र दिवस मनाए जाने की समाचार मिल वही हैं कश्मीर घाटी में उपराज्यपाल के सलाहकार राजीव राए भटनागर ने आज गरतंत्र दिवस के अफ़सर पर श्वीनगर में एसकी स्ट्रीडियम में लोगों को संबोधित किया उन्होंने कहा कि पिछले तीन वर्षों में राज्यम में विकास शान्ती और प्रगती के नए युक का सूत्र पात हुआ है लद्दाख में करगिल में गरतंत्र दिवस देश भक्ती के जजबे के साथ मनाया गया लद्दाख स्वायत परवती विकास परिशद के मुख्य कारेकारी पारशद फिरोज एहमद खान ने राश्ट्रिय धवच फहराया और मार्च पास्ट की सलामी ले उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आधिते राथ ने इस अफसर पर अपने संदेश में लोगों से राश्ट्र प्रथम को ध्यान में रखते हुए अपना काम इमानदारी से करने की अपील की लखनव में अपने आवास पर उन्होंने द्वजा रोहन किया बाद में मुख्य मंत्री विधान सबा भवन में गरतंत्र दिवस परेड में शामिल हुए ब्योरा हमारे संवाद दाता से प्रदेश की राजपाल आनंदी बेन पटेल ने राजभवन में तिरंगा फैराया और बाद में लखनव में हुई गरतंत्र दिवस की परेड की सलामी ली इस कारकम में प्रदेश के मुख्य मंत्री योग्या दितिनाद भी उपस्थित रहे साफ सफाई महिला सुरक्षा और अन्य सामाजिक संदेशों को बया करती खुब सुरज ज्हांकियों ने लोगों का मन मोह लिया राजबर में आज इस मौके पर सुरक्षा के कड़े इंतजाम किये गए थे सुशील चंदरतिवारी आकाशवनी समचार लखनव 36 गड में मुख्य समारोह राजधानी राइपूर के पुलिस परेड ग्राउंड में आयोजित किया गया राजबर में राजबर में राजधानी इटानगर के आईजी पार्क में किया गया मुख्यमंतरी पेमा खांडू ने राश्ट्रे धवश फेराया NCC कैड़ेट्स, स्काउट्स और गाइट सथा स्कूल के बर्चों ने मार्च पास्ट में हिस्सा लिया श्विलंका में राजधानी कुलंबो इसेत भारतिय उच्चा योग सहित देश में भारत के सभी राजनाईक कारियालयों में गड़तंत्र दिवस मनाया जा रहा है आज सबह श्विलंका में भारत के उचायुक्त गोपाल बागले ने आई पीके एफ समारक पर पुषपान जली अर्पित की श्विब बागले ने कुलंबो में इंडिया हाउस में राज़्ट्रिय द्वजवेर आया गड़तंत्र दिवस अमारों के अंतरगत आज से 31 जनवरी तक दिल्ली के लाल किले में छे दिवसीय मेगा इवेंट भारत पर्व का आयोजन किया जा रहा है इस दोरान गड़तंतो दिवस परेड की कुछ बहतरीन जहांकिया दिखाए जाएंगी इसके अलावा क्षेत्रिय सांस्कृतिक केंडरों के साथ साथ राज्यों और केंडरों शासित प्रदेशों के सांस्कृतिक मंदलों द्वारा सांस्कृत एक प्रदर्शन पैसट हस्तकला स्टॉल के साथ एक अखिल भारती फूड कोट और शिल्प बाजार का भी आयोजन किया जाएगा राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि जीटवंटी की अध्यक्षता भारत के लिए बहतर विश्व और बहतर भविश्व के लिए लोकतंत्र और बहपक्षियता को बढ़ावा देने का अफजर है गरतंत्र दिवस की पूर्वसंद्या पर कल राष्ट्रो के नाम संबूधन में राष्ट्रपती ने कहा कि जीटवंटी वैश्विक चुनोतियों पर विमर्श और इसके समाधान तलाशने का एक आधर्श मंच है राष्ट्रपती ने कहा कि जलवायू परिवर्तन से निपटने के लिए उबर्ती अर्थ विवस्था को विकसित राष्ट्रो के तक्नीकी सहियों की आवश्यक्ता है सुश्री मुर्मू ने विकास और परियावरण के बीच संतुरन साधने की आवश्यक्ता पर बल दिया राष्ट्रपती ने शासन में सुधार के लिए सरकार की हल के प्रयासों लोगों के जीवन और सर्वोदय मिशन की उपलब्धियों की सरहना की उन्होंने कहा कि भारत विश्व में पांचवी सबसे बड़ी अर्थ विवस्था बन गया है राष्ट्रपती ने प्रधान मंत्री गरीव कल्यान अन्योजना की संबंध में कहा कि सरकार ने कमजोर वर्गों की देखभाल की जिम्मेदारी उठाई है ताकि उन्हें आर्थिक लाभ मिल सके आकाश्वानी पटना आज अपना 75 वा स्थापना दिवस मना रहा है ततकालिन सूचना और प्रसारन मंत्री सरदार वल्ल भाई पटेल ने 1948 में आज ही के दिन पटना में आकाश्वानी केंद्र का उधगाटन किया था अपनी स्थापना के उपलक्ष में आकाश्वानी का पटना केंद्र इस वर्ष कई सांस्कृतिक कारिक्रमों और व्याख्यानों का आयोजन करेगा अर्थम के मुख्यमंत्री डॉक्टर हिमंता विश्वा सर्मा ने गवाहाटी में दाश्ट्र धजवेर आया उन्होंने कहा कि भारत की संप्रभुता अखंड है उन्होंने प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन युनाइटेड लिबरेशन फ्रंट आफ असम इंडिपेंडेंट उल्फा आई से हिंसा का मार्ग छोड़कर राज्य के विकास के लिए बाचित का मार्ग अपनाने का आ आज ही अन्हें मुकाबलों में दक्षन अफरीका का मैच मलेशिया से बिल्स का फ्रांस से और चली का सामना अर्जेंटिना से होगा भारत और न्यूजिलेंड के बीच तीन 2020 मैचों की श्रंखला का पहला मैच कल राची में शाम 7 बजे से खेला जाएगा हाल ही में एक दिवसीय क्रिकेट श्रंखला में न्यूजिलेंड को तीन शूने से पराजित कर भारत एक दिवसीय अंतराश्ट्रे क्रिकेट रंकिंग में पहले स्थान पर पहुँच गया है श्विलंका के राश्ट्रपते रानिल विक्रम सिंगे ने आज राश्ट्रपते सचवाले में सर्वदलिया बैठक बुलाई है बैठक में देश के प्रमुख मुद्दों पर आम सहमती बनाने और राश्ट्रिय सद्भाव को मजबूत करने के लिए विजार विमर्श होगा ये बैठक सभी पार्टी नेताओं की दिसम्बर 2022 की बैठक का ही अगला हिस्सा है जिसमें अल्प संख्यक तमिलों के लिए राजनीतिक स्वायतता की काफी समय से लंबित मारंग पर चर्चा की गई थी और अब एक नजर आज के मौसम पर राश्ट्र राज़धानी दिल्ली में कोहरा चाया हुआ है नियूनतम तापमान 9 डिग्री से अल्सिस रहा और अधिकतम तापमान 19 डिग्री रहेगा मुंबई में दोपहर बाद आशिक रूप से बादल चाय रहेंगे तापमान 17 से 19 डिग्री के बीच रहने का अनुमान है कोलकाता में दोपहर में आसमान साफ रहेगा चेनने में आंशिक रूप से बादल चाहे रहेंगे जम्मू में और श्री नगर में दो पहर बाद बादल चाहे रह सकते हैं अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर राश्वाज 74 वा गरतंत्र दिवस मना रहा है नई दिल्ली में करतब व्यपत पर भव्य परेड में देश की सेन एक्षमता और सांस क्रतिक व्यवतता का शांदार प्रदर्शन किया गया परेड में भारतिय वायुसेना ने रोमान चक फ्लाई पास्ट किया राजियों के इंद्रशासित प्रदेशों और विदेशों में भारतिय दूतावासों से भी गरतंत्र दिवस मनाए जाने के समाचार गरतंत्र दिवस समारोहू के उपलक्ष में 6 दिन का भारत पर्व आज से दिल्ली के लाल किला परिसर में शुरू हो रहा है और FIH पुरोशों की विश्वकप में क्लासिफिकेशन मैच में राउर किला में आज शाम भारत का सामना जापान से इसके साथ ही दोपहर समाचार का ये अंक समात हुआ नमस्कार